आज की इस वीडियो में हम बेल पुश बटन के साथ बेल के कनेक्शन करना सीखेंगे। इसके अंदर हमने एक इंडिकेटर लिया है और एक बेल पुश बटन लिया है और एक बेल ली है, ठीक है, एक घंटी ली है। तो इसकी वायरिंग करना सीखेंगे हम, कैसे इसके कनेक्शन किए जाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक छोटा सा स्विच बोर्ड लिया है, उस स्विच बोर्ड के अंदर हमने एक इंडिकेटर लगाया है। इंडिकेटर ये बताएगा कि इस स्विच बोर्ड के अंदर पावर सप्लाई है या नहीं है, ठीक है। और इस स्विच के साथ हम ऑपरेट करेंगे घंटी को, ठीक है, यानी कि घंटी को बजाएंगे। तो इसकी वायरिंग कैसे करते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं घंटी हमारी 220 वोल्टेज पे ऑपरेट होने वाली घंटी है। कई कई में डीसी डीसी सप्लाई होती है, यानी कि उसके अंदर सेल डलते हैं, कई एसी और डीसी दोनों होती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारी जो घर में सप्लाई यूज होती है, जो घर में सप्लाई आती है, उस सप्लाई के ऊपर चलने वाली घंटी है, ठीक है। कहीं आपको सेल वाली घंटी के साथ इसके कनेक्शन नहीं करने होते हैं, ठीक है। अगर आपको ये घंटी लगानी है तो आपको ये दुकान वालों के साथ जो भी जिसके पास से ले रहे हैं तो वहां पे आपको ये बोलना है कि हमें एसी वाली घंटी चाहिए, यानी कि जो घर में सप्लाई होती है यूज करते हैं वो वाली घंटी चाहिए है, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पे ये दो वायर निकली होती है, जिसके अंदर एक फेज चला जाता है, एक के अंदर न्यूट्रल चला जाता है, ठीक है। यहाँ पे बेल पुश बटन है, इसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं दो टर्मिनल है, नीचे से फेज आ जाता है और ऊपर से चला जाता है। और जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर के अंदर डायरेक्ट फेज और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट हो जाती है। तो अब हम इसकी वायरिंग करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिकेटर का एक ये टर्मिनल है और एक ये स्विच का जो बेल पुश बटन है उसका नीचे वाला टर्मिनल है। इस इन दोनों को हम वायर से जोड़ लेते हैं, ठीक है, ताकि हमारा जो फेज आएगा वो हमारा कॉमन बन सके। तो हम यहाँ पे और यहाँ पे एक वायर की सहायता से इसको कॉमन बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने इन दोनों टर्मिनल को एक वायर की सहायता से कॉमन बना लिया है। जो हमारा स्विच का जो बेल पुश बटन है उसका स्विच का ऊपर का जो टर्मिनल बचा हुआ है, ये वाला टर्मिनल है, इसको हमने यहाँ से वायर जोड़ के इसके एक घंटी के एक टर्मिनल पे इसको जोड़ देना है। तो यहाँ से हम एक इसको जोड़ लेते हैं। फ्रेंड्स अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से एक वायर को घंटी के एक वायर के साथ जोड़ दिया है और यहाँ पे अच्छे से टेपिंग कर दी, यानी कि टेप पीवीसी टेप लगा दी है, ओपन सर्किट नहीं छोड़ा हमने, ठीक है। यहाँ से एक वायर को हमने इसके साथ जोड़ दिया। जो हमारा इंडिकेटर है फ्रेंड्स, इंडिकेटर के अंदर न्यूट्रल आएगा तो हम यहाँ पे न्यूट्रल आएगा और यहाँ पे हमने न्यूट्रल पहुंचाना है, तो इस वायर को हम क्या करेंगे यहाँ पे जोड़ देंगे। तो यहाँ से एक वायर जोड़ के और यहाँ पे इस वायर को जोड़ लेते हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो न्यूट्रल का पॉइंट है, यहाँ से हमने वायर को घंटी के जो न्यूट्रल वाले वायर है उसके साथ हमने यहाँ पे जोड़ दी है। अभी जो इसके अंदर फेज और न्यूट्रल सप्लाई आएगी उसको हम क्या करेंगे, न्यूट्रल को हम यहाँ पे जोड़ देंगे और फेज वायर को हम यहाँ पे जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये जोड़ के आपको टेस्ट करके दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे न्यूट्रल वायर को जोड़ लिया है और यहाँ पे फेज वायर को जोड़ लिया है। अभी हम इसको टेस्ट करके देखने वाले हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा, इंडिकेटर कैसे काम कर रहा है और बेल कैसे काम कर रही है। तो फ्रेंड्स, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने अच्छे से यहाँ पे ड्रेसिंग कर ली है, आपको समझ में आ सके तो हमने इसको पीछे से सप्लाई को भी ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिकेटर भी ऑन हो गया है कि ये पता लग रहा है कि स्विच बोर्ड के अंदर सप्लाई है। ठीक है, अगर यहाँ पे सप्लाई नहीं होती तो ये कुछ इंडिकेटर इस तरह से होता। अगर अभी इंडिकेटर के अंदर सप्लाई है तो ये इस तरह से है। अभी हमें मान लो इस घंटी को बजाना है तो हम इस बटन को दबाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से ये बेल पुश बटन के साथ बेल के कनेक्शन किए जाते हैं और उसी के साथ एक इंडिकेटर लगाया जाता है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।